दोस्तों नौस्कार आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं एक सीवियरली डेमोडेक्टिक मेंज से अफेक्टेट और सीवियर पायोडर्मा, कनकरेंट पायोडर्मा से अफेक्टेट डॉगी का इलाज हमने कैसे किया और उसको किस तरह से हम बचा पाए तो इन से मिलिए ये हैं ब्लैकी और इनको कोई हमारे हस्पिटल के बाहर इस हालत में छोड़ गया था जब कोई ओनर इनके पास नहीं था तो हमारे स्टुडेंट्स ने बताया कि यहां पर किसी पेट ओनर ने अपने डॉग को इस हालत में छोड़ दिया है और इसको कोई देखने वाला नहीं है इ इनके पास भी कोई फटकने वाला नहीं था फिर हमने सोचा अगर कोई नहीं है तो हम खुद इने अडप्ट करेंगे और इनका इलाज करेंगे इनका सबसे पहले हम लोगों ने डाइगनोसिस किया पायोडर्मा तो था ही साथ में डेमोडेक्टिक मेंज भी डिटेक्ट किया ह लोगों ने माइक्रोसकोपिक एक्जामनेशन में सीवियरली या यूं कहें कि हाई डेंसिटी में डेमोडेक्ट माइट प्रजेंट थे Microscopic Examination करने के बाद अब हमें Decide करना था कि Demodactic Mange का इलाज करना है और Pyoderma का इलाज करना है तो Pyoderma जब इस लेवल कराता है जहां Open Unn बहुत जादा होता है उस Condition में आप Might के लिए जो Drug of Choice है अमितराज जी से कहते हैं उसका इस्तेमाल इमिडियेटली नहीं कर सकते हैं हमने भी ऐसा ही किया सबसे पहले Pyoderma का Treatment किया Pyoderma का Treatment हम Oral Antiviotic से नहीं करना चाहते थे क्योंकि सिवियर्टी बहुत जादा थी और इनके बारे में भी मुझे पता नहीं था तो इनको Oral Medication मेरे लिए डिफकल्ट था इसलिए हमने Injectable Antiviotic सेलेक्ट किया और Linkomycin का Injection हमने किना सुरू किया आप चाहें तो Oral Antiviotic पे भी रख सकते हैं Oral Antiviotic Pyoderma में जो सेलेक्ट किये जाते हैं वो Sifuraxim Clamonic Acid के साथ कर सकते हैं Amoxicillin Clamonic Acid के साथ कर सकते हैं Sifalaxin कर सकते हैं आप Fluorokinolons में Marvofloxacin या Enrofloxacin भी सेलेक्ट कर सकते हैं Clindamycin का भी इस्तेमाल इसमें करने के लिए recommended है लेकिन हमने यहाँ Injectable Linkomycin का Injection सेलेक्ट किया था और लगतार फाइव डेज तक Linkomycin देने के बाद इनका Skin Condition जो था इस तरह से इंप्रूव हो गया था और लगबग सारे उन ट्राइअफ हो गये थे जब उन ट्राइअफ हो गये तो हमें इन्हें अमितराज Topical Application करना था लेकिन आप लोग को पता है कि अमितराज लगाने से पहले Follicular Flussing के लिए और जो Crust है उनको Remove करने के लिए शैंपू शावर देना होता है कुछ जिसमें वैशे शैंपू जो Benjoyal Paroxid कंटेन करते हैं कुछ शैंपू हैं जो Benjoyal Paroxid के साथ साथ Immunomodulator भी रखते हैं या Skin Immunity को Enhance करने वाले होते हैं तो उनको आप Select कर सकते हैं और Follicular Flussing के लिए उनसे पहले नहलाया जाता है सबसे पहले आप शैंपू बात देंगे उसके बाद अच्छे से Toil Dry कर लेना होता है ताकि Body के उपर Water न रहे अगर Water रहेगा तो अमित्राज का जो Concentration है वो कम हो जाएगा इसलिए अच्छे से Toil Dry करना आवशेक है Toil Dry करने के बाद आप अमित्राज 3 ml जो 12.5% मार्किट में आता है उसका 3 ml एकजेक्टली एक लिटर पानी में मिक्स करते हैं और फिर उस Solution को पूरे Body पे अच्छे से रब करके किसी Cotton के कपड़े से लगाते हैं ध्यान देना होता है कि अमित्राज का जो Solution है आँखों में न जाए या Oral मिकुसा पे न लगे बाखी के हर Body Part पे आप उसे लगा सकते हैं अमित्राज लगाने के बाद आपको Sunlight में या Fan के नीचे Dry होने के लिए छोड़ना होता है अमित्राज लगाने के बाद कभी भी बात नहीं दिया जाता है कभी भी पानी से धोया नहीं जाता है जब अमित्राज का सोलूसन सूख जाए फिर Next Week यानि के Weekly Interval पे आपको अमित्राज बात देना होता है Next Week उसी तरह से Shampoo बात देना होगा, Toil Dry करना होगा और फिर अमित्राज सोलूसन लगाना होता है इस तरह से आप Weekly कम से कम अगर Demodactic Means है, Generalize तो Minimum 12 Week तक आपको अमित्राज बात देना होता है लेकिन इनको ट्रीट करने में 12 Week के बाद भी इनमें Might प्रजेंट था हमने 6 Month तक लगतार अमित्राज बात दिया था और उसके बाद लगभग ये Completely क्लिनिकली तो नहीं कह सकते हैं क्योंकि सारे बाल नहीं आया थे, हरकोट नहीं आया था बट Might negative हो गया था तो 6 महिने लगे इनको ठिक होने में उस समय Alternate जो आजकल मार्केट में अबलेवल है डेमडेक्टिक मेंज के ट्रीटमेंट के लिए कुछ दवाएं आ गई हैं वो एवलेवल नहीं थे इसलिए मुझे मुझे अमित्राज पे डिपेंडेंट रहना पड़ा आज अगर आप देखें तो मार्केट में कुछ अड़बांस दवाएं हैं इसी तरह से आप सैरो लेनर यूज़ कर सकते हैं जो सिमपरिका के नाम से आता है यह 35 डेज में रिपीट करना होता है इसी तरह से आप चाहें तो आसुकजाजोलीन ग्रूप का एक तीसरा मेडिसिन है अपहक्सो लेनर उसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं बट इसकी frequency और भी ज़्यादा जल्दी होती है ये दवाएं आप चाहे तो इस्तिमाल कर सकते हैं कुछ लोग आज कल क्लेम करते हैं कि इमिडा क्लोप्राइड के साथ मॉक्सी डेक्टीन का कमिनेशन जो एस्पोर्टन आते हैं वो भी डेमाडेक्टिक मेंज में एफिकसियस है लेकिन उनका रिजल्ट उस लेबल का नहीं है तो या तो आप आजसुक्साजॉलीन ग्रूप का टाबलेट सी यूज करें चीवेबल टाबलेट सी यूज करें या आप अमितराज जो ट्रेडिशनल है उसका इस्तेमाड डेमाडेक्टिक मेंज को करने के लिए कर सकते हैं छे महीना के मेहनत के बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि छोटी से सुभी किस तरह से ब्लाकी के साथ एंज्जॉय कर रही है इसके बाद एक ब्राउनी फ्रेंड मिल गई ब्राउनी को भी डेमेलक्टिक मेंज था और किसे ने फिर उसे मुझे ट्रीट्मेंट के लिए मेरे गर पे इंचोड़ दिया था मैंने उसे भी अडप्ट किया ताकि दोनों पैट्स एक दूसरे के साहर रहा है और दोनों का इलाज किया दोनों ने एक दिन बहुत तेजबारी से और चिल्दन पाउग जो था वो से भी मजा आने लगव लेकी को देखो कि आप यहां देख सकते हैं कि ब्लाकी और ब्राउनी फुल इंजॉयमेंट में हैं और अपने लाइफ को फुल इंजॉय कर रहे हैं तो दोस्तों आप सीवियर से सीवियर केस का इलाज कर सकते हैं उसक्ते आपको पिसेंस रखना पड़ेगा समय लगता है कि इन दवाएं मार्किट में अबलेवल हैं सही डाइगनोसिस होगा तो आप इसका इलाज कर सकते हैं मुझे लगता है यह वीडियो आपको जरूर मदद करेगा कई ब्लैकी को बचाने में कई ब्लैकी का इलाज करने में तो मेरे वीडियो को देखने प्लिए तैंक यू धन्यवाद और सब्सक्राइब करना ना भूलें शेयर करना ना भूलें नमस्कार